तो यूपी के पूर्व मुख्यमंत्री मुलायम सिंग से अधावत ठानने वाले वरिष्ट आईपियस अधिकारी अमिताब ठाकूर को उन्हीं के डिपार्टमेंट ने फिर से कटगरे में लाखडा किया अमिताब ठाकूर को धंकी दिये जाने के मामले में यूपी पूलिस ने मुलायम सिंग यादब को क्लीन चिट दे दी है यहीं नहीं यूपी पूलिस उल्टा अमिताब ठाकूर पर ही जूटे आरोप दर्ज करवानी को लेकर कोट से कारवाई की इजाज़त मांग रही है हमा ऐसे जो महमान है आज उन स्पोर्ट में उनसे हम आपको एक बार मिलवाते हैं वैश्च पत्रकार हैं एक मिश्रा राजनीतिक विल्ष्लेशक भी है राजनीतिक विल्ष्लेशक के तौर पर अपनी पॉइंट और व्यू को रखेंगे हमा ऐसे एक मिश्रा साथी साथ कॉंगर्स की तरब से अकरम कादरी होंगे अकरम कादरी के पास जाओं उससे पहले मेके मिश्रा आपके साथ शुरू करूंगा यह फैसला आना हलाकि फैसले पे में कोई चुनौती नहीं दे रहा हूं इस फैसले के बाद एक सवाल जो बहुत खास है क्या यह माना जाए कि ब्यूरोक्राट भी दरासर पूरी तरीके स इंफ्लेंस्ट होता है बात शुरू करने के पहले बड़े च्छमा और विने के साथ मैं बोलूँगा कोट या जाच एजंसियों के ऊपर मैं कोई कुश्चन नहीं उठा रहा हूं और ना मैं यह बोलना चाहता हूं कि वह सही है या गलत है कौन पक्ट सही है गलत है लेकिन स जाच एजंसी यह भी तो बता है यह किसकी है हो सकता है यह डॉक्टर्ड बहुत सारे अविनेताया कलाकार मिलते हैं जो कि आवाज को सेम टू सेम डब करके वो प्रोड्यूस करते हैं मैं पॉइंट इस पर क्लियर कर दू क्योंकि जो जाच के प्रकेरिया चल रहे थी मुला मुलायम सिंग्यादो का आडियो सेम्पल लेना कोई इतने हजारों तो उनके भासट पड़े हुए हैं वहां से मैच नहीं हो सकता है दूसरी चीज यह है आपको मैं यह बता हूँ अमताब जी खुद IPS ऑफीसर है उनको पता है कि FIR क्या होती है कैसे सही और कैसे गलत होता है तो मुझे नहीं लगता है भले ही वो बड़े बिवादित रहे हों मुझे नहीं लगता है कि वो इतना जूटे तरीके से किसी चीज को करेंगे तीसरा सबसे important मुलायम सिंग्यादो जी ने बोला कि बड़े होने के नाते मैं उनको समझा रहा था मैं इसका आप उल्टा कि चलिए मैं भी किसी से बड़ा हूं और किसी नेता और मंत्री को इसी तरीके से समझाओं उनको फोन करके और देखे क्या होता है दो मिनट के वीतर पुलिस कितनी एक्टिव होती है तो एक तुलसी दास ने जो कहावत कही है समरत के नहीं दोस घुसाई मुझे यह लगता ह आट कर दो लोग है बहुत इंच्टियों के लिए ब्रेट没有 वह लुझे वह सिस्टम को इंस कटें लोगों को इंक्लेंस करते है अपना प्रस्नल केले के लिए हर डिपार्टमेंट में आपको ऐसे एक्जाम्पेल मिलेंगे, क्या सही है, क्या गलत है, यह एक डिफरेंट चीज है, लेकिन मेरे दो सवाल है, अगर यह आडियो टेप जो था मुलायम सिंह यादव जी और अम्ताप के पीछ की बात नहीं थी, तो एजेंसी यह वता है, किसक किसी को किसी नेता मंत्री या बड़े इंफ्लूएंसियल आदमी को, अगर ऐसे ही फोन पर समझा दें, तो उसका क्या रिजल्ट होता है, मुझे यह भी, जो इंफ्लूएंसियल आदमी है, जो एजेंसी है, मुझे बता है, मेरे काम्या का मतलब, संभीदान और कानून एक है सबके लिए, लेकिन वो सेपरेट क्यों हो जाता है, बात जब बड़े और इंफ्लूएंसियल लोगों की आती है, अकरम कादरी, मैं एक पॉलिटिकल व्यू समझना चाहता हूं, क्योंकि एक बात बहुत सही है, जो अमिताब ठाकुर के प्रोफाइल को भी हमने दिखाया, यह कहा गया कि नारादगी के वज़े से उनको प्रमोशन के इंतजार करना पड़ा, यानि ब्यूरोक्रेट कहीं न कहीं इंफ्लेंस पॉलिटिकल होता है, यानि पॉलिटिकल प्रेशर के अंडर काम करता है, खुद अमिताब ठाकुर के कि ऐसे इंटर्व्यू मैंने देखे पड़े जिसमें उनने कहा कि पॉलिस बहुत दवाब में रहती है, और इसी इंसिडेंस भी देखते हैं कि पॉलिस बहुत जादा प्रेशर में रहती है, आज भी और यह से खबर आई जहां पे पॉलिस वाले ने सुसाइड कर लिया, यानि प्रेशर है और इस तरह का अगर किसी ब्यूरोक्रेट की है, तो उसको छोड़ कैसे दिया, इस इतनी आसानी साब कैसे कहा है, मैं तो उसी पॉइंट औ व्यू को समझना चाह रहा हूं कि ब्यूरोक्रेट की बात में कर रहा है, जिस अधिकारी पर रेप के आरोफ हो और उसके बाद अगर इनको क्लीन चिट मिल गई तो क्या गलत हुआ है, अच्छा काम हुआ है, हम तो के टोटल केस में को क्लीन चिट मिल जाए, फिर तर बिभक्ष की ब्हूम का तो निभाएंगे, अभी तो ये बिभक्ष में भूमिय धिगर बिल में ये बीजेपी के साथ थढ़ेते हैं, जरे इनको सारे केस में क्लीन चिट सबकेस मिल जाए, तो दंग से बभग्षी भूम के निभाएंगे, बाकि क्या है, जिसको चारि इपन केस को चारि एंपरे शायए, जिसको चारि ए खेल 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 है, कुछ विह हो सकता है, मैं ये ये खेल खेलाया है, ये तो इक आपरादी को तो फिरी होन मुलाहिम सिंह यादव की बात कर रहा हूँ, आप मुजफ़र ने कर दने मुलाहिम सिंह यादव तो बिल्कु इनको क्लिंचिट मिलनी चाहिए, क्योंकि जो सामने अपरादी है, वो रेप तक के आरोप में है, उनको मायवती नहीं साइट किया हुआ था, तो जाहिलती बाते ह इसका कोई पता है, तो आप बताई है, लेकिन इस सरा के अधिकारी को ध्यान रखना रखना बहु जरूरी है वरना कुछी भी कर सकते हैं से अधिकारी, तो मतलब आप यह जताना चाहरें अकरम कादरी, कि जो इन्वेस्टिकेशन हुआ उसमें भी पोलिस तो है, पॉलिटि इसको मैं कोई दावे के साथ नहीं कह सकता, लेकिन मैं यह कह रहा हूं, जो मौझूदों सरकार है, यह अपने मनवाने फैसलिए कर रही है, कानून को नहीं मानने, यह सम्मिधान को नहीं मानने, आप अगर दूसरे लहज़े पर यह कह रहे हैं, तो इन्डिरेक्ली मेरे सम् इसे थ्रेट की बात तो इन्हों ने भी की थी, ठाकुड ने, और उन्हें कही थी कि मुझे भी प्रोडक्शन की जरुरत है, इन्हों ने कहा, वो तो एक केस मजबूत करने के लिए कहा होगा, लेकिन संजी भट के साथ जो हो रहे हम देख रहे हैं, जो कुछ संजी भट के स आपके साशनकाल में, आशो खेमका के लगातार आरोप लगते रहे, कि हमें काम नहीं करने दिया रहा, उस वक्त को यह पॉइंट आउट नहीं करते हैं, यानि एक बत सही है कि पॉलिटिकल पार्टी पूरी तरीके से अप्रोच करना चाहती है, इन्फूएंस करना चाहती ह आपको बता हूँ, 101% मैं इस चीज को मानता हूँ, यह हमारे सिस्टम की खामी है, मैं यह मानता हूँ कि क्यों पॉलिटिकल पार्टियां जिनका एजन्डा होता है कि हम सत्यका साथ देंगे, हम विकास करेंगे और जीतने के बाद वो बड़ी सेलेक्टिव हो जाती है, यान पता नहीं इसा क्या चमतकार हो गया कि वो बीजेपी और मोदी के गुडगाने लगे हैं, मतलब मैं तो बड़ा हैरान होता हूँ कि ऐसे कैसे कोई चीचे जो लाती है, मेरा पॉइंट दरसल यह है कि एक तरफ आप कहते हैं कि इमानदार रहें, इमानदारी से काम कीजिए, बीरोक्राइट से आप यह उम्मीद करते हैं कि विवस्था बदलेगा तभी जब आप इमानदार रहेंगे, अगर वो इमानदारी से काम करना चाहे और इस तरह का प्रेशर इस तरह का दवाव हो कि भी बड़ा होके मैं बात करना चाह रहा था, तो क्या यह प्रेशर पॉल आप क्यूने ही उमानदार हैं, आपक्योने ही उस शिश्का आप जियू उस चीश्क फालो करते है हैं, अधिकारी घोड़ा जा सन्साद में जितने लोग बैठे हैं, 34% लोग ऐसे हैं, जिनके ऊपर कॉठ मे मुकदमा चल रहा है, लेकिन आप बिल्कुल अधिकारी और बीजेपी नेता सब इन वाल में सारी पार्टियों की बात कर रहा हूं मेरे काने का मतलब सारी पार्टियों में ऐसे कुछ लोग हैं जो की ऊपर से लेके नीचे तक वह एक दूसरे को प्रस्राइज करते हैं मोटिवेट करते हैं पॉस्टी या निगेटिव वे में कि इस हिसाब से काम करो क्योंकि इससे हमारा परस्नल गेन यह होगा एक पॉइंट एक पॉइंट एक पॉइंट तो चूप करेंगे एक चोटा से सवाथ आप मानते हैं कि अगर पॉलिटिकली यह मोटिवेटेड नहीं होता तो शायद सब कुछ इमांदारी से चलता और अगर इमांदारी को प्रसराइज नेता कर रहे हैं तो शायद इमांदा अगर इमांदार आदमी बैठा हुआ है कोई नेता किसी पार्टी गा तो अधिकारी से इमांदारी काम लेगा बाइफोर्स ले प्यार से ले कैसे भी ले और ऊपर बे इमान बैठा है तो फिर वो उससे बुरे काम करवाएगा तो आपने मेरी बात बोली ना, अधरी तो बहुत है, आपकी बात के है, यह हकीकत तो सचा ही है, यह तो अभी सिर्क्यू विरोगत कर रहा है, यह बिल्कुल हकीकत है, अगर इमानदर आदमी, अगर बाप भी इमानदर होगो तो बेटे को अच्छी रहा पे लाएगा, किया हो, तो अगर उन्होंने किस लिए कॉल किया हो, तो नेताजी जानते होंगे, अच्छा, कंक्लूड कीजिए, क्या समझ में आ रहा है, अब, क्या होगा, मैं इस चीज को वाकही में, मैं कंक्लूजन के रूप में बोलना चाहूंगा, कि हमारे देश में वाकही में एक य चिम्मेदारी होती है, और आप सपत लेते हैं कि मैं किसी के साथ बेदबाओ नहीं करूंगा, मैं इमांदारी से काम करूंगा, मेरे कहने का मतलब इतने उंचे ओहदे पर पहुंच के और इस तरह कि फोन, टेप, कॉल सही है या गलत है, आपको अगर कुछ करना था तो आप पास डॉक्टर थी, किसी ने डब की थी, क्या थी, तो मैं समझता हूँ कि अगर वाकही में देश को सुधारना आए, तो सबसे पहले ये पर उद्देश कुसल बहुतेरे वाली जो चीज है, नेताओं को बंद करना चाहिए, सेलेक्टिव नहीं होना चाहिए, अगर नेता लोग सुधार गए, तो नीचे की जितनी चीजे हैं, उनका मजाल नहीं है, धीरे-धीरे करके वो सब सुधार जाएंगे, ठीक है, बहुत-बहुत शुक्रिया आप दुनों मेहमानों का हम से जोडने के लिए, लेकिन एक लिए, अगर नेताओं के लिए, अगर नेताओं के